नमस्कार दोस्तों, मैं आशुतोष आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल दोशाकारा वैदिक एस्ट्रोलॉजी में। राशिफल के सीरीज में हमारा हमारा अगला जो वीडियो होने वाला है वो है सिंह राशि पे। सबसे पहले हम समझते हैं जो मेजर ट्रांजिट होने वाले हैं। देखिए, जब वार्षिक राशिफल की बात होती है तो बड़े ग्रहों की ट्रांजिट काफी मायने रखती है, और जब मासिक मासिक राशिफल की बात होती है तो छोटे ग्रहों की ट्रांजिट मायने रखती है, क्योंकि उनका ड्यूरेशन जब ट्रांजिट कम होता है। लेकिन जब वो बड़े ग्रहों के ट्रांजिट के, के ही राशि में जब वो आते हैं, कहीं ना कहीं युक्ति में होते हैं, तो अपना प्रभाव छोड़ते हैं। सबसे पहले देखिए, सूर्य जो है ऑलरेडी 16 दिसंबर को 2023 को सेजिटेरियस यानी धनु राशि में ट्रांजिट कर चुके हैं। 14 जनवरी को जैसे ही वो मकर राशि में जाएंगे, मकर संक्रांति मनाई जाएगी, और इसका मतलब है कि सूर्य जो है 30 दिनों तक एक राशि में रहते हैं, उसी क्रम में वो अपना राशि परिवर्तन करते रहेंगे। मंगल 28 दिसंबर को अपना राशि परिवर्तन करेंगे, धनु राशि में जाएंगे और वहां करीब 45 दिन रहने वाले हैं। बुध जो है आपका 28 दिसंबर को ही राशि परिवर्तन करके वृश्चिक राशि में जाएंगे और यहाँ 21 दिन रहने वाले हैं। बृहस्पति ऑलरेडी अप्रैल 2023 को अपना ट्रांजिट कर चुके हैं और वो मेष राशि में है तब से, तो 1 मई को उनका ट्रांजिट होगा, तो वृषभ राशि में जाएंगे और करीब 2.5 साल वहां पे रहने वाले हैं। जब हम शुक्र की बात करते हैं, शुक्र देखिए 25 दिसंबर को अपना ट्रांजिट कर चुके हैं, कल ऑलरेडी स्कॉर्पियो में गए हैं वो वृश्चिक राशि में, वहां करीब 26 दिन रहेंगे। शनि की बात करें, देखिए शनि 17 जनवरी 2023 को अपना ट्रांजिट कर चुके हैं एक्वेरियस में यानी कुंभ राशि में, और 2.5 साल वहां रहने वाले हैं। तो कहने का मतलब है कि 2024 में तो वो आ, कहीं ना कहीं कुंभ राशि में ही रहने वाले हैं। राहु और केतु की बात करें तो राहु 30 अक्टूबर 30 अक्टूबर को राहु केतु दोनों अपना ट्रांजिट कर चुके हैं 30 अक्टूबर 2023 को राहु मीन राशि में और केतु जो है अपना कन्या राशि में रहने वाले हैं। और चंद्रमा तो खैर देखिए 2.5 दिन में अपना राशि परिवर्तन करते हैं, तो उसका उतना सिग्निफिकेंस वार्षिक राशिफल में नहीं होता है। लेकिन फिर भी जब जब चंद्रमा 6, 8, 12 में जाएंगे तब तक थोड़ी ना थोड़ी मानसिक परेशानियां होती है, क्योंकि चंद्रमा मन का कारक है, माता का कारक है और कहीं ना कहीं बहुत ही चंचल ग्रह है। तो जब 6, 8, 12 में मैलेफिक हाउस से गुजरते हैं तो थोड़ी सी मानसिक परेशानियां लेके आते हैं। अगर आप इस ट्रांजिट के हिसाब से समझें तो बृहस्पति के ट्रांजिट के होने की वजह से सबसे पहले हम बृहस्पति को देखते हैं कि बृहस्पति जो ट्रांजिट कर रहे हैं मेष राशि में फिलहाल 1 मई तक, तो कौन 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 से घर में होंगे, कहाँ प्रभाव डालेंगे। जैसा आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि बृहस्पति जो है सिंह राशि वालों के लिए 9th house में ट्रांजिट कर रहे हैं मेष राशि के ऊपर, और उनकी जो दृष्टियां हैं खास करके जिनकी पांचवी दृष्टि वो आपके लगन पे ही है और मित्र दृष्टि है, क्योंकि वो बृहस्पति सॉरी सूर्य का वहां पे साइन है, लियो साइन है, मित्र दृष्टि है, तो कहीं ना कहीं आपके लगन को मजबूत बनाएंगे। भाग्य के घर में होकर भाग में जरूर वृद्धि करेंगे क्योंकि अपने मित्र के राशि में ही है। और काफी जैसे बृहस्पति काफी शुभ ग्रह माने जाते हैं तो नवम ग्रह, नवम घर जो है वो काफी शुभ माना जाता है, तो जहां बैठे हैं वहां भी अच्छा रिजल्ट देंगे, भाग्य में कहीं ना कहीं वृद्धि करेंगे। पिता के लिए भी आपके लिए कहीं ना कहीं अच्छा है। आपको थोड़ा धर्म कर्म में थोड़ा अपने आप को इन्वॉल्व करना होगा, तब जाके आपको अपने भाग्य का थोड़ा सहयोग जरूर मिलेगा। अब आपके लगन पे दृष्टि है तो ऑब्वियसली लगन पे उनका प्रभाव मित्र दृष्टि होने की वजह से आपके व्यवहार में, विचार में भी कहीं ना कहीं एक विजडम आएगा। आप आप, आप एक मैच्योर इंसान बनने की कोशिश करेंगे, क्योंकि बृहस्पति का प्रभाव है, तो एक नॉलेज, ज्ञान में आपकी वृद्धि होगी और वो आप करेंगे तभी आपको उसका फायदा मिलेगा भी। आप किसी के साथ नुकसान ना करें, ज्यादा से ज्यादा मदद करें। इस समय काफी अच्छा समय है चैरिटी करने का, खुद जाके करें और दिल भाव, स्वभाव दिल से करें, ये नहीं कि दया भाव से, सेवा भाव से करें, तो बृहस्पति इस समय आपको अच्छा रिजल्ट देने वाले हैं। बृहस्पति की सप्तम दृष्टि आपके थर्ड हाउस पे है। अगेन आप तीर्थ स्थानों में ट्रेवल करें, छोटे भाई बहन की मदद करें इस समय, है कि नहीं, उनसे आपको सहयोग भी मिलेगा। नेम एंड फेम में आपकी वृद्धि होगी, जहां भी आप हैं, अपने जॉब प्रोफेशन में या बिजनेस में हैं, कहीं भी हैं आप इस समय, किसी भी इंडस्ट्री में हैं, तो यहाँ पे आप, आपके नाम की तूती बोलने वाली है। कहीं ना कहीं आपके कर्मों की वजह से, आपके काम की वजह से आपको लोग सम्मान देंगे और बड़े लोगों के संपर्क में भी आप आ सकते हैं। आपको थोड़ा ट्रेवल करना चाहिए, खास करके बृहस्पतिवार के दिन आप ट्रेवल कीजिए और कहीं ना कहीं तीर्थ स्थान को विजिट कीजिए, तो बृहस्पति यहाँ पे अच्छा रिजल्ट देंगे। पंचम भाव पे उनकी नव, नवम दृष्टि है, तो ये और अपने ही घर पे उनकी दृष्टि है, तो मूल त्रिकोण राशि है बृहस्पति की धनु, अपने ही घर पे दृष्टि डाल रहे हैं, तो मान के चलिए कि फिफ्थ हाउस अगेन एक बहुत अच्छा घर माना जाता है और बृहस्पति एक स्वाभाविक रूप से अच्छे प्लानिट होने की वजह से यहाँ पे अच्छा प्रभाव डालेंगे। तो बच्चे के एजुकेशन के लिए काफी अच्छा है, प्राइमरी एजुकेशन के लिए काफी अच्छा है। अगर कोई प्रेम है तो विवाह में उसको कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो ये काफी अच्छा समय है। और ये सब कुछ जो आपको कर लेना है, आप कहीं ना कहीं मई 2001 से पहले पहले आप कर लीजिए, क्योंकि बृहस्पति की पोजीशन और जो दृष्टियां हैं काफी अच्छी है इस समय और आपके कैरियर पे, आपके एजुकेशन पे बहुत अच्छा प्रभाव बृहस्पति का होने वाला है। जो भी आप अभी करेंगे तो आपको भाग्य का कहीं ना कहीं सहयोग मिलने वाला है। अब दो तारीख को बृहस्पति जैसे ही टॉरस यानी वृषभ राशि में जाएंगे तो आप स्क्रीन पे देखिए बृहस्पति कर्म भाव में चले जाएंगे। ये भी काफी अच्छी स्थिति है। हालांकि मित्र राशि नहीं है बृहस्पति, बृहस्पति मित्र के राशि में नहीं है, टॉरस के साइन पे है जो कि शुक्र का है। शुक्र से बृहस्पति की मित्रता नहीं है, लेकिन फिर भी शुक्र भी काफी शुभ प्लैनेट माने जाते हैं और कर्म भाव में हमसा नामक महापुरुष योग भी यहाँ पे बनाते हैं बृहस्पति। तो कहीं ना कहीं जॉब प्रोफेशन में आपको पदोन्नति हो सकती है, आपका, आपकी सैलरी बढ़ सकती है, खास करके मई के बाद आपके बहुत से अच्छे संबंध बने रहेंगे। थोड़ा सा यह है कि मित्र दृष्टि में ना, मित्र घर में ना होने की वजह से काम प्रमोशन हो जाएगा, सैलरी बढ़ जाएगी, लेकिन काम आपका बढ़ जाने वाला है। आपको यह है कि आपका शेड्यूल थोड़ा बिजी हो जाएगा, लेकिन शॉर्टकट तो वैसे भी नहीं लेना, तो मेहनत करके ही होगा, क्योंकि बृहस्पति क्या एक शुभ प्लानिट है, है ना। तो धर्म पे ज्यादा विश्वास रखते हैं, कर्म पे ज्यादा विश्वास रखते हैं, किसी को नुकसान ना पहुंचाते हुए अपना काम कीजिए, तो बृहस्पति यहाँ पे सहयोग करेंगे। बृहस्पति की दृष्टि पंचम जो है आपके सेकंड स्थान पे है, धन के स्थान पे है। तो धन अगर आप इस समय कमा भी लेंगे, लेकिन बचाने की जब बात आएगी तो आपको थोड़ी मुश्किल होने वाली है, क्योंकि देखिए वहां केतु भी रहने वाले हैं पूरे साल। और जब बृहस्पति की दृष्टि केतु पे पड़ती है, केतु एक विच्छेदात्मक ग्रह है, तो कहीं ना कहीं है ना, बृहस्पति और केतु जब भी मिलते हैं तो एक मोक्ष का सीन क्रिएट करते हैं। तो मोक्ष यहाँ पे क्या हो सकता है कि आपको अपने परिवार से आपके संबंध खराब हो जाए, है ना, आपके वाणी की बहुत ज्यादा सच बोलने की वजह से उनको कुछ बुरा लग जाए, इससे आपके, आपका कम्युनिकेशन उतना अच्छा ना हो, आप कुछ ऐसा बोल दे जो लोगों को तकलीफ हो जाए, ये सारी चीजें हो सकती है। धन को संचय करने के लिए ज्यादा आप कोशिश करते रहेंगे, एफर्ट करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं खर्चा आपका होता रहेगा। अब बृहस्पति की सप्तम दृष्टि आपके फोर्थ हाउस पे मदर के स्थान पे है, मित्र की दृष्टि है, वह मंगल का आप देखते हैं वृश्चिक राशि है और मंगल उसके लॉर्ड होते हैं, तो ये माता के लिए काफी अच्छी स्थिति है। अगर इस समय कोई घर वगैरह वाहन लेना चाहते हैं, देखिए मंगल का घर है वो, और मंगल कहीं ना कहीं जमीन को दर्शाते हैं, तो चल अचल संपत्ति के हिसाब से देखें तो मई के बाद आप वाहन वगैरह ले सकते हैं, काफी अच्छा रहने वाला है। माता की सेवा कीजिए, आपको बहुत ही पुण्य मिलेगा। अब बृहस्पति की जो नवम दृष्टि है वो आपके सिक्स्थ हाउस पे पड़ती है। डेफिनेटली मेरी दृष्टि नहीं, क्योंकि वो शनि का ग्रह है, तो इस समय शुगर, गैस की समस्या बढ़ सकती है आपका। अगर आप मोटे हैं तो ओबेसिटी की समस्या हो सकती है, आपको इस चीज़ों को अवॉइड करना है, तले गले चीज़ों को खाने से, और हेल्थ पे ध्यान दीजिए इस समय, नहीं तो आपको इसका नुकसान हो सकता है, क्योंकि बृहस्पति एक्सपेंशन के भी कारक है। तो जहाँ बैठते हैं, जहाँ देखते हैं, वहाँ के रिलेटेड एट्रीब्यूट्स को एक्सपेंड करते हैं। तो अगर आपको तब बीमारी वगैरह तो उसको एक्सपेंड कर देंगे, दुश्मन वगैरह है तो भी इस समय आपके बढ़ने वाले हैं, लेकिन बृहस्पति की दृष्टि से थोड़ा वो शांत रहेंगे। लेकिन चूंकि शनि का घर है, बृहस्पति की दृष्टि है, तो मित्र दृष्टि न होने की वजह से रोग, रिपु और ऋण तीनों में वृद्धि होने की संभावना है। हालांकि बृहस्पति इतने शुभ ग्रह माने जाते हैं कि कोई इतना केस बिगड़ने नहीं देंगे, लेकिन आपको फिर भी अपना ध्यान रखने की जरूरत है, क्योंकि देखिए जो ग्रह को जो काम मिलेगा वो तो वो करेंगे, चाहे वो कोई भी हो। अब हम बात करते हैं शनि की। शनि देखिए आपके थ्रू आउट ये पूरे साल सप्तम में रहने वाले हैं और ऑलरेडी वो शनि का घर है, अपने घर में है, तो शादी विवाह के हिसाब से अगर आपका नहीं हो पा रहा तो ठोस काम होने वाला है इस बार। समय लगा होगा, लेकिन जब शनि कोई काम करवाते हैं तो बड़ा ठोस करवाते हैं, धीरे धीरे चलते हैं, बट काम जो है उनका ऐसा नहीं होता है कि हाँ जैसे तैसे कर लिया, वो होगा देर से होगा लेकिन बड़ा मजबूत होगा। तो इस समय अगर आपको व्यापार करने को शुरू करना चाहते हैं, अगर आप पार्टनरशिप करना चाहते हैं तो सही समय है। बस व्यापार में आपको ये ध्यान रखना है, पार्टनरशिप में ये ध्यान रखना है कि अपने पार्टनर को कभी धोखा ना दे, क्योंकि शनि का घर, का घर है तो आपको पार्टनर अच्छे भी मिलेंगे, लेकिन जैसे ही आप उसमें कहीं धोखे की सीन क्रिएट होगी तो यहाँ पे कहीं ना कहीं पार्टनरशिप आपका टूट सकता है, क्योंकि शनि जो है न्याय के देवता है और न्याय चाहते हैं वो। तो ये शनि के लिए ये भी घर बहुत अच्छी स्थिति है जो प्लेसमेंट शनि की, क्योंकि अपने घर का कोई नुकसान नहीं करता है। अब देखिए शनि की जो तीसरी दृष्टि है आपके नाइन्थ हाउस पे पड़ रही है, जो भाग का स्थान है, बृहस्पति पे दृष्टि है, मित्र दृष्टि तो बिल्कुल नहीं है, और जो घर है वो मंगल का है तो मित्र दृष्टि नहीं है। तो भाग खास करके ये मान के चलिए कि मई तक तो पूरा बृहस्पति आपको सपोर्ट करेंगे, बृहस्पति वही है, लेकिन जैसे मई वहां से निकलेंगे तो भाग्य से ज्यादा आपको अपने कर्म का फायदा मिलने वाला है। मेहनत कीजिए, कोई समस्या नहीं है। बृहस्पति की सातवीं दृष्टि जो है शनि की वो आपके लगन पे ही पड़ेगी, और लगन पे भी देखिए मित्र दृष्टि नहीं है क्योंकि वो सूर्य का घर है। अब सूर्य और शनि आपस में स्वर्ण इनेमी माने जाते हैं, बिल्कुल उनकी दोस्ती यारी का संबंध नहीं, हाथ तरह की पिता पुत्र का रिलेशन है, लेकिन दृष्टि वाइज रिलेशन के हिसाब से नैसर्गिक मित्रताएं बिल्कुल वो एनिमी माने जाते हैं। तो कहीं ना कहीं इसका प्रभाव आपके लगन पे आएगा, थोड़ा चिड़चिड़े हो सकते हैं आप, बहुत ज्यादा सत्यवादी होने की वजह से आपको समस्या हो सकती है, थोड़ा डिप्लोमेटिक रहिए, बहुत ज्यादा सच बोलने की जरूरत नहीं है। लगन पे शनि का प्रभाव रहने वाला है। आप देखिए शनि की जो दसम दृष्टि है वो पड़ रही है आपके कर्म भाव पे, है ना। तो बृहस्पति जैसे ही मई से बाहर निकल जाएंगे तो शनि की जो ये दृष्टि है आपके फोर्थ हाउस पे, जो कि आपके मदर का स्थान है, है ना, तो मई के बाद आपको किस किसी तरीके से वाहन वगैरह लेने से बचना चाहिए, क्योंकि मंगल का वो घर है, घर वगैरह लेने से बचना चाहिए किसी भी तरीके से। बहुत सोच समझ के आपको ये काम करना है कि चल अचल संपत्ति पे आपको इस समय पैसा नहीं लगाना, क्योंकि शनि की दृष्टि उतनी अच्छी नहीं मानी जाती है, और अगर वो घर जो है मित्र का ना हो तो समस्या रहती है। मदर के यहाँ मई के बाद से आप देखेंगे मदर के आपके हेल्थ में थोड़ी बहुत समस्या आने लग जाएगी, क्योंकि बृहस्पति के घर परिवर्तन करने की वजह से उनकी दृष्टि या खत्म हो जाएंगी वहां से, तो शनि का प्रभाव ज्यादा रहेगा। तो ये चीज का आपको ध्यान रखना है। आप बात कीजिए राहु की। देखिए राहु केतु पूरे साल आपके राहु जो है एट्थ हाउस में रहने वाले हैं और केतु जो है आपके सेकेंड हाउस में रहने वाले हैं। तो ये जो स्थिति है ना, कहीं ना कहीं से आपके लाइफ स्पेन के लिए अच्छा नहीं है। छोटे मोटे एक्सीडेंट्स के लिए इस संयोग राहु की वजह से थ्रू आउट बना रहेगा, क्योंकि देखिए बृहस्पति जो सॉरी राहु जो है वो बृहस्पति के साइन पे है, वो भी मीन राशि पे, जो जल तत्व की राशि है, जहाँ मेंटल प्लेन काफी अधिक है, जहाँ इमोशंस काफी अधिक है, और वहां पे राहु भ्रम की स्थिति बनाते हैं। तो आपको अपने इमोशंस को थोड़ा कंट्रोल करके रखना है, और ऑब्स्टिकल्स जब आए तो आपको बहुत ही धैर्य से उस परेशानी को झेलना पड़ेगा, नहीं तो क्या होगा, राहु भ्रम की स्थिति बनाएंगे, आप कुछ ऐसे उल्टे सीधे डिसीजन लेंगे जहां राहु आपको परेशान करेंगे। तो ये बिल्कुल एक्सीडेंट्स वगैरह के सिचुएशन क्रिएट हो सकती है। तो आप वाहन वगैरह खुद ना चलाएं, किसी से चलवाएं, इस चीज़ का ध्यान रखें। हाँ, इस समय अगर आपको रिसर्च वगैरह ना करना चाहते हैं, जैसे कहते हैं ना मंत्राज वगैरह पढ़ना चाहते हैं, तो उसमें अगर आप करेंगे तो राहु आपको मदद करने वाले हैं। कहते मंत्र सिद्धि वगैरह करने के हिसाब से राहु की जो स्थिति है वो ठीक है। आप कुछ लिखते वगैरह हैं, कोई नॉवेल लिखते हैं या किताब लिखते हैं, तो वहाँ बहुत ही अच्छा, ऑनलाइन कुछ करते हैं तो उस चीज़ में राहु आपको काफी क्रिएटिविटी देंगे, उस हिसाब से ही अच्छा है। हालांकि केतु आपके सेकंड हाउस में तो धन का नुकसान हो सकता है, और ये स्थिति जो रहेगी राहु केतु की वजह से आपको इन चीजों से रिलेटेड सेकंड हाउस और आपका एट्थ हाउस, यहाँ आपको हमेशा समस्या रहेगी, तो इसका आप ध्यान रखिए। रेमेडीज के नाम पे आप राहु के रेमेडीज के लिए खास करके काल भैरव स्तोत्र का जाप कीजिए, विष्णु सहस्त्रनाम थ्रू आउट सुनिए और गणेश अथर्वशीर्ष, ये तीन चीज तो आपको थ्रू आउट पूरे साल करना ही करना चाहिए। अब हम देखते हैं जो और चीजों पे क्या इसका असर हो सकता है। तो सबसे पहले अगर हम प्रेम विवाह की बात करें, देखिए वर्ष की शुरुआत में सूर्य और मंगल का प्रभाव थोड़ी परेशानी लेकर आएगा, लेकिन देव गुरु की संजीवनी जो दृष्टि है वो काफी प्रेम संबंध के लिए अच्छी रहने वाली है। थोड़ा आपको सतर्क रहना, समझदारी से आपको अपने साथियों की समस्या का भी ध्यान रखना है, ऐसा नहीं कि अपने बारे में सोच रहे, ध्यान से उनकी बातें सुनिए, अपने साथी की जो भी आपके पार्टनर है, चाहे सभी शादी हो चुकी है या फिर प्रेम की बात करें, तो आपको दूसरे को समझ के काम करना पड़ेगा। फरवरी और मार्च में शुक्र और बुध के साथ साथ रहने वाले, फरवरी और मार्च में देखिए शुक्र और बुध जब साथ रहेंगे तो आपको रोमांस में कहीं ना कहीं वृद्धि होने वाली है, आपको मौका मिलेगा जहां आप टाइम स्पेंड कर सकते हैं। जुलाई से सितंबर के बीच थोड़ी सावधानी बरतने की जरूरत है, विशेषकर परिवार से आपको दबाव मिलने वाला अगर आप प्रेम संबंधों में है तो। सितंबर के बाद समझदारी बनाए रखना आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा और आपसी समझ और परिवार के समर्थन से आपके रिश्ते मजबूत होते चले जाएंगे। अब करियर की बात करें, देखिए दसम भाव में सूर्य मंगल, दसम भाव में सूर्य और मंगल का प्रभाव 1 जनवरी से 14 फरवरी के बीच रहेगा, जो आपके करियर में सकारात्मक परिणाम देने वाला है। बुध और शुक्र जो है का प्रभाव 15 फरवरी से 1 मई तक आपके करियर को मजबूत प्रदान करने वाला है। वहीं मंगल के साथ, मंगल के साथी होने से 1 जून से 12 जुलाई तक नौकरी में बदलाव के योग बन सकते हैं मंगल की वजह से। वहीं मंगल का प्रभाव 26 अगस्त से 25 नवंबर तक नौकरी में आपको काफी मेहनत करवाएगा, लेकिन सकारात्मक आपको परिणाम देगा, थोड़ी चुनौतियां बना के रखेगा। मंगल की वजह से ही 26 नवंबर से वर्ष के अंत तक आपको ट्रांसफर के योग भी बन सकते हैं अगर आप नौकरी पेशा है तो। और साल के आखिरी महीने में भी नौकरी में सकारात्मक बदलाव की संभावना है अगर आप जॉब चेंज करना चाहते हैं तो। अब हम शिक्षा की बात करते हैं तो देखिए जनवरी और फरवरी में जो ग्रहों का संयोजन हो रहा है उसमें आपको पढ़ाई में थोड़ी समस्या आ सकती है, आपको काफी प्रयास करना पड़ेगा। बुध और शुक्र का प्रभाव मार्च में बुध और शुक्र के युति से आपको पढ़ाई में थोड़ी रुचि बनी रहेगी। अप्रैल मई से सूर्य और मंगल के पंचम भाव में होने से ध्यान आपका एकाग्र करने में आपको थोड़ी समस्या आ सकती है। आप देखिए फरवरी मार्च की बात करें तो कोई प्रतियोगी परीक्षा अगर आप कर रहे हैं तो उसमें आपको अच्छा परिणाम मिलने वाला है। उसी तरीके से उच्च शिक्षा के लिए अच्छा समय होगा अगस्त के बाद, और विदेश जाने की इच्छा है तो वो भी पूरी हो सकती है अगस्त के बाद, है ना। अब हम व्यापार की बात कर लेते हैं। देखिए पूरा वर्ष सप्तम भाव में शनि के होने से आपको लाभ होगा, व्यापार में विस्तार होगा, जैसे मैंने बताया था। अब जुलाई अक्टूबर के बीच में आपको व्यापार में कुछ खास उन्नति देखने को मिल सकती है। आठवें भाव में राहु, सावधानी बरतें, व्यवसायिक साझेदारी से संबंध बिगड़ सकते हैं, साझेदारी में खास करके राहु होने की वजह से, और उसकी वजह से अगर आप ट्रैवल करते हैं तो भी आपको कहीं समस्या हो सकती है, सोच समझ के करें। नवंबर के बाद वर्ष के आधे, वर्ष के आधे के बाद लगभग आपके व्यापार में जो थोड़ी बहुत समस्याएं आ रही थी बीच में राहु की वजह से, वो सुलझती चली जाएंगी और आपका साल का जो एंड है वो काफी अच्छा होने वाला है। अब हम बात करते हैं संपत्ति और वाहन की। देखिए जनवरी फरवरी शुक्र और बुध आपके चतुर्थ भाव में होंगे, नया वाहन खरीदने का प्रबल योग बन रहा है। जैसे मैंने बताया था कि मई से पहले कर ले। अगस्त नवंबर नए वाहन के सुख सुविधाएं मिलेंगी, आराम से सवारी का आनंद लेंगे, लेकिन अगेन अपने ड्राइवर को चलाने दीजिए। जून अगस्त की बात करें तो बड़ी संपत्ति खरीदने का मौका हो सकता है, अचल संपत्ति में आपकी वृद्धि होगी। आर्थिक स्थिति की बात करें तो खर्चों में थोड़ी सावधानी बरतें क्योंकि राहु के कारण तेज खर्चे आपके बढ़ सकते हैं। मार्च से जून तक निवेश से बचें, खास करके अगर करना भी चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म में आप निवेश कर सकते हैं। देवगुरु के, के संयोजन से आप सही निर्णय में मदद मिलेगी। व्यापार में नए अनुबंध आपके हो सकते हैं क्योंकि बृहस्पति आपके थ्रू आउट पूरे साल अच्छे होने वाले हैं, बट मई तक काफी बेहतर रहेंगे। उसके बाद थोड़ा सा उनका प्रभाव कम होगा, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ये ठीक है। धन और लाभ पूरा वर्ष राहु के कारण आपके खर्च बने रहेंगे, सतर्क रहें। धन लाभ के योग भी बनते रहेंगे, लेकिन राहु खर्च करवाएंगे। नौकरी में बदलाव से तनख्वाह में वृद्धि हो सकती है, व्यापार में लाभ हो सकता है, खास करके जनवरी और मई के बीच में। यात्रा और निवेश, देखिए मार्च और जून यात्राओं पर आपको धन खर्च से बचें, निवेश से दूर रहें।
उत्तरार्ध में लाभ, जून नवंबर के बीच में आपको कहीं ना कहीं स्थितियां सुधरती दिखाई देंगी। अब बात करते हैं स्वास्थ्य की। देखिए स्वास्थ्य जनवरी फरवरी पंचम भाव में सूर्य मंगल, सप्तम भाव में शनि और आठवें भाव में राहु के कारण स्वास्थ्य संबंधित समस्या आपको बनी रहेगी, आपको सावधान रहना है। खास करके गैस से रिलेटेड समस्याएं आप देखिए, हार्ट से रिलेटेड समस्या देखिए, ब्लड प्रेशर की संभावना, ये सब चीजें बनी रहेंगी। अब मार्च से लेकर जून तक राहु का अचानक से आपको कोई इलाज में बहुत सारा खर्चा करना पड़ सकता है। जून से सितंबर के बीच में रक्त से संबंधित बीमारियां आपको हो सकती है। जुलाई से लेकर दिसंबर के बीच में आपको शारीरिक दृष्टिकोण से ही और ज्यादा आपको कमजोर करेगा, पेट की समस्याएं बढ़ाएगा, सिर दर्द की समस्या आपको बनी रहेगी। तो आपको क्या करना है, आप थ्रू आउट जो है अपने व्यायाम करते रहिए, है ना, खाने पीने में थोड़ा सावधानी बरतिए। राहु का उपाय जैसे मैंने बताया था वो कीजिए, और कहीं ना कहीं शनि का भी जो है आप शनिवार को टेम्पल विजिट करें और पीपल के पेड़ में जल चढ़ाएं। तो ये छोटे छोटे उपाय आप कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।